How to fix security policy restrict you from stopping this application problem. इस वीडियो में फ्रेंड्स मैं आपको बताऊंगा, जब हमें सैमसंग के डिवाइस में कोई एप्लीकेशन खोलते हैं, चाहे कैमरा हो या फिर अदर कोई एप्लीकेशन जो कि बाय डिफ़ॉल्ट आता है कंपनी की तरफ से, तो जब उसे खोलने की कोशिश करते हैं तो कभी-कभार हमारे सामने जो है इस प्रकार से एरर के तौर पर लिखा आता है, जिसमें ये लिखा है security policy restrict you from stopping this application. तो इसका क्या सोल्यूशन है इस वीडियो में आपको बताता हूँ और ये क्यों आता है वो भी बताएंगे। तो वीडियो को एंड तक देखिएगा और वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। देखिए, ये प्रॉब्लम उस केस में ज़्यादातर आती है अगर आप फ़ोन ईएमआई पर ख़रीद रहे हो। अगर आप किसी फ़ोन को ईएमआई पर ख़रीदते हो तो वहाँ पर सेटिंग जिसने फ़ोन बेचा है या फिर कंपनी की तरफ से कुछ इस तरह की फैसिलिटी आती है जब तक आप अपना ईएमआई कंप्लीट नहीं करते हो, इस तरीके से जो आपको प्रॉब्लम है वो आपके डिवाइस में देखने को मिल सकती है। जो डिवाइस ईएमआई पर ख़रीदे जाते हैं उस पर ये जो कि प्रॉब्लम मेनली आती है, क्योंकि कई बार लोग जो है पेमेंट ईएमआई का सही टाइम पर नहीं करते हैं एंड उस केस में जो है कंपनी कुछ रिस्ट्रिक्शन आप पर लगा देती है जिससे आप अपने डिवाइस को यूज़ ना कर सको एंड देन आप अपना ईएमआई कंप्लीट कर सको। ठीक है, इस तरह से मतलब ये प्रॉब्लम आ सकती है ईएमआई की वजह से। किसी किसी केस में ईएमआई अगर हम फ़ोन ईएमआई पर नहीं लेते और वहाँ पर अगर आपको इस तरह की एरर आती है तो उस केस में आप अपने फ़ोन की सेटिंग को ओपन कर लीजिएगा। देन सेटिंग को ओपन करने के बाद आपको मोर सेटिंग अलग अलग फ़ोन में सैमसंग की डिवाइस सेटिंग अलग हो सकती है, बट आपको करना है, मैं शॉर्ट बता दूँ तो आपको अपनी फ़ोन को एक बार रिसीट कर लेना है। ठीक है, पूरी तरह से रिसीट कर लेना है जिससे कि ये प्रॉब्लम आपको ना आ सके। ठीक है, रिसीट करने से पहले एक और चीज़ समझ लीजिए कि आप अपना डाटा का बैकअप ज़रूर ले लीजिएगा। जो भी व्हाट्सअप का डाटा है, जो भी आपके कॉन्टैक्ट नंबर्स है या फिर जो भी आपकी इमेज, फ़ोटो, वीडियो वगैरह जो भी है, जो इम्पोर्टेंट फाइल्स है उसका आप एक बार बैकअप ले लीजिए। गूगल अकाउंट पे बैकअप ले सकते हैं या फिर मेमोरी कार्ड में आप उसका बैकअप ले लीजिए। व्हाट्सएप का बैकअप आप जो है जीमेल अकाउंट वगैरह में ले सकते हैं। तो कैसे लिया जाता है उसके ऊपर आपको यूट्यूब पर कई सारी वीडियोस भी मिल जाएगी, उसको फॉलो करिए एंड उसके बाद आप बैकअप लेने के बाद अपने डिवाइस को पूरी तरह से रिसीट कर दीजिए एक बार। देन आपको इस तरह की जो प्रॉब्लम है वो आने वाले टाइम में ना देखने को मिल सकेगी। और साथ ही अगर आप ईएमआई वगैरह पर लेते हैं देन आपको ये प्रॉब्लम जो है कंटिन्यूली आने वाली है। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा।